Hello friends, good morning. This is Omkar Singh who welcomes you to the YouTube channel the OK Miracle of English. Friends, मेहनत करते रहिए, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। यार गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन करेंगे, अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो अधिक से अधिक लोगों को शेयर कीजिए और लाइक और कमेंट भी कीजिए। Thanks for doing this great work. Now let's begin today's great session, PB Shelley. TGT PGT Uttar Pradesh माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा वैकेंसी निकाली जाती हैं वांट्स। उसमें इंग्लिश सब्जेक्ट से भी TGT PGT के लिए वैकेंसी आती हैं और बहुत ही PB Shelley से क्वेश्चन बनते हैं। उसमें हिस्ट्री के आधार पर TGT में क्वेश्चन बनते हैं और PGT में तो ये अलग से पॉइंट है, तो खासतौर पर PGT के लिए ये टॉपिक है। PB Shelley life history के बारे में हमने पार्ट 1 कंप्लीट कर दिया है। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो पार्ट 1 पहले देखें। ये है पार्ट सेकंड, life history चल रही है PB Shelley की और इसी में से क्वेश्चन मिलेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हमने पॉइंट आउट किया है, बिंदुओं को, और कहानी के रूप में हमें इसे मतलब स्टडी करना है। रटना बिल्कुल नहीं है, केवल समझना है। दिमाग में कहानी बिठाइए, पूरा समझ में आपके आ जाएगा। तो हमने प्रीवियस वीडियो में उनका ईटन स्कूल था, वहाँ की बातें की थी। उन्हें लोग, वहाँ के स्टूडेंट्स ने मैड शैली नाम दिया। क्वेश्चन बनता है कि मैड शैली PB Shelley को कहाँ कहा गया, किसने कहा? तो students of Eton College said about Shelley mad Shelley. आगे की बात करते हैं। शैली ने 1810, मतलब 18 साल की उम्र में, at the age of 18 Eton College को छोड़ दिया और वहां से वे यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑक्सफोर्ड में पहुंच गए। 1810 में PB Shelley ने ईटन कॉलेज को छोड़ा और अपनी आगे की पढ़ाई के लिए उन्होंने ईटन कॉलेज को छोड़ करके यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑक्सफोर्ड में एडमिशन लिया। ऑक्सफोर्ड जो यूनिवर्सिटी थी, यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑक्सफोर्ड में एडमिशन लेने के बाद उन्होंने वहां देखा कि अक्सर जो पढ़ाई हुआ करती थी वो खास तौर से रिलीजियस अथॉरिटी या धर्म के आधार पर पढ़ाई संचालित थी। छोटे वर्ग के लिए कुछ कहने के लिए मौका नहीं मिलता था उस समय। इसलिए P.B.Shelly ने अपनी एक विचारधारा प्रस्तुत की थी और एक पंपलेट्स निकाली थी, नेसेसिटी ऑफ एंथेइज्म, अनीश्वरवाद की आवश्यकता, कि हर काम ईश्वरवादिता पर नहीं चलते हैं, अगर कुछ नया करना है तो उनका मानना था कि हमें अनीश्वरवादी होना पड़ेगा, नास्तिक वेश अपनाना पड़ेगा, आस्तिक वेश नहीं अपनाना पड़ेगा, तभी हम कोई नई खोज कर सकते हैं, अन्यथा हम ट्रेडिशन के आधार पर चलेंगे तो हम कोई खास नई खोज नहीं कर सकते। इस पंपलेट्स के लिखने के कारण जो शैली का व्यवहार था वो वहाँ के प्रोफेसर्स ने महसूस किया कि अच्छा नहीं है, ये तो अपोजिट सेंस रखता है। तो इसीलिए शैली के लिए 1811 में, 1811, उसी साल जिस साल उन्होंने नेसेसिटी ऑफ एथिज्म पंपलेट की रचना की थी, इसके बेस को लेकर के उन्हें कॉलेज से उनके मित्र थॉमस जेफरसन हॉग को निकाल दिया गया, एक्सपेल्ड कर दिया गया, निकाल दिया गया, क्योंकि वो गलत धारणा महसूस कर रहे थे कि शैली गलत कर रहा है, ऐसे नोट्स नहीं निकालने चाहिए जिससे लोगों में अच्छी विचारधारा पैदा ना होकर के बुरी विचारधारा का वृद्धि हो गई। तो इसलिए उनके लिए उनके साथ कौन थे दोस्त, थॉमस जेफरसन हॉग, उनको भी निकाल दिया। क्वेश्चन बन सकते हैं, शैली को किस साल निकाला गया था? तो 1811 में। एक क्वेश्चन ये बन सकता है। किस कारण से निकाला गया? तो for writing pamphlet necessity of atheism, इसलिए निकाला गया था। उनके साथ में, शैली के साथ में और किसको निकाला गया था? तो उनका जो फ्रेंड था थॉमस जेफरसन हॉग, इसको निकाला। तो कई क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन हो इससे आसानी से आंसर आप दे सकते हैं। फिर उसके बाद उन्होंने क्रिश्चियन डॉगमास, जो क्रिश्चियन डॉगमास था, धर्म था जो ज़्यादा फल फूल रहा था, ज़्यादा लोग उसकी गुणगान करते थे, अपने मित्र थॉमस जेफरसन हॉग और अपनी होने वाली प्रेमिका हैरियट वेस्टब्रुक के साथ मिलकर के जो चीफ रिलीजियस अथॉरिटी थी उसका उन्होंने विरोध किया।
जो मुख्य धार्मिक संस्था थी उसका विरोध किया, उनके खिलाफ उन्होंने अपने विचारों को रखा और लेख लिखना शुरू किया। हैरियट वेस्टब्रुक जो थी उस समय 16 साल की थी। जब उनकी पहली बार मीटिंग हुई थी, मिलन हुआ था, तो हैरियट वेस्टब्रुक की एज कितनी थी? 16 ईयर्स, जो कि शैली की बहन की क्लासमेट थी, जो एक कमजोर परिवार से संबंधित थी। क्वेश्चन बन सकता है कि what was the age of Harriet Westbrook when he met first time with Shelley. Harriet Westbrook की शैली की प्रथम मुलाकात के समय उनकी उम्र कितनी थी? अर्थात शैली और हैरियट वेस्टब्रुक की प्रथम मुलाकात के समय हैरियट वेस्टब्रुक की उम्र कितनी थी? तो 16 ईयर्स। कौन सी फैमिली से बिलोंग करती थी? तो लोअर फैमिली से वो बिलोंग करती थी। एक क्वेश्चन यहां से बन सकता है। आगे देखते हैं, अब जब उनकी मुलाकात हुई 1811 में, तो उसी साल शैली उन पर शैली का दिल आ गया और उनसे प्रेम हो गया। और प्रेम होने का मतलब 1811 में शैली वहां से हैरियट वेस्टब्रुक को लेकर के भाग गए। और कहां भागे थे? स्कॉटलैंड, एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में भागे थे। और उसी साल उन्होंने हैरियट वेस्टब्रुक से शादी भी कर ली। 1811 में हैरियट वेस्टब्रुक को लेकर भागे स्कॉटलैंड, एडिनबर्ग में, एडिनबर्ग कह लो, वर्ग कह लो, और वहां जाकर के उन्होंने उनसे शादी कर ली। इसके बाद क्योंकि शैली की विचारधारा हैरियट वेस्टब्रुक से पूरी तरह से मिल रही थी, उनकी बहन और उनके मित्र और उनकी पत्नी, अब पत्नी हो गई क्योंकि शादी हो चुकी थी, पहले प्रेमिका थी अब पत्नी में बदल गई, तो उन्होंने उसका पूरा साथ दिया था। जो रिवोल्ट किया था उन्होंने इस्लाम के विरुद्ध, आगे सॉरी यहाँ मतलब कहना चाहिए इस्लाम नहीं, क्रिश्चियन डॉगमास के विरुद्ध उन्होंने रिवोल्ट किया था, अगेंस्ट खड़े हुए थे। उस में लेखन कार्य हो चाहे आंदोलन कार्य हो, उन सब में बराबर उनकी पत्नी ने भाग लिया था। तभी उस बेस को रख करके उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था, my wife is share holder of my thoughts and feelings, my wife is share holders of my thoughts and feelings. किसके लिए कहा था उन्होंने? हैरियट वेस्टब्रुक के लिए ये शब्द बोले थे। उन्होंने कहा कि my wife is share holder, सहभागी रखती है, पार्टनर है, of my thoughts and feelings, मेरे विचार और भावनाओं की कद्र करने वाली मेरी पत्नी है, अर्थात वह उसमें पूरी तरह से वह सहभागिता लेती है। तो सेंटेंस आ सकता है, who said the statement my wife is share holder of my thoughts and feeling. नीचे लिखे स्टेटमेंट अर्थात my wife is share holder of my thoughts and feelings किसने लिखा है? तो कौन किसने लिखा है? चार ऑप्शन दिए होंगे, PB Shelley, Keats, Shakespeare, Wordsworth, जो भी चार दे सकते हैं। तो आपको टिक करना है PB Shelley. Okay, अब उन्होंने शादी कर ली, फिर ये नेक्स्ट ईयर घर को आए, वापस लौटे, आकर के घर उन्होंने बताया अपने घर वालों को, माँ को बताया। इस बात को सुनकर के PB Shelley के पिताजी नाराज हो गए। उन्होंने कहा कि इस कमजोर वर्ग की लोअर फैमिली से बिलोंग करने वाली लड़की से शादी करना हमारे घर का अपमान होगा, क्योंकि उनका थोड़ा सा राजशाही प्रभाव था, भाई एमपी थे तो धनाढ्य प्रभाव की गिनती में था, तो इसलिए उन्होंने शैली के लिए अपने घर में एंट्री करने से मना कर दिया। मजबूर होकर शैली के लिए अपने घर के सामने ही किसी दूसरे के मकान में किराए का कमरा लेकर रहना पड़ा और वहां वो रहने लगे। फिर अगले साल उनके बाबा अर्थात दादाजी, ग्रैंडफादर ने उनके लिए 200 पाउंड वार्षिक देने के अलाव कर दिया कि जो दादाजी थे अर्थात शैली के पिता के फादर, उन्होंने शैली के लिए 200 पाउंड प्रति साल के रूप से खर्चे के लिए उनके लिए दे दिया। 1812 में शैली की आयरलैंड की विजिट शुरू होती है, आयरलैंड, जहां की उन्हें the Irish movement with sister and wife, मतलब इन 1812 में वह अपनी पत्नी और अपनी बहन के साथ आयरलैंड गए, जहां उन्हें the Irish movement में भाग लेना था। The Irish movement में भाग लेने के लिए 1812 में शैली और शैली की पत्नी अर्थात हैरियट वेस्टब्रुक और उनकी बहन जेन शैली उनके साथ वहां पर गई। कब गई थी? 1812। तो क्वेश्चन बन सकता है, in which year Shelley went to Ireland to participate the Irish movement. तो कब गए थे? 1812 में। अब ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि 1812 में शैली आयरलैंड क्यों गए थे? तो क्यों गए थे? To participate the Irish movement. Irish movement में पार्टिसिपेट करने के लिए 1812 में शैली ने आयरलैंड की यात्रा की। तो कई तरह से क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। अगला पॉइंट है 1813 में Shelley father of a daughter and in 1814 a son, अर्थात 1813 में वेस्टब्रुक से और शैली से एक डॉटर की उत्पत्ति हुई, अर्थात उनकी एक पुत्री ने जन्म लिया। और अगले साल 1814 में शैली और वेस्टब्रुक से एक बेटे ने जन्म लिया। इस तरह से वह एक पिता, एक पुत्री का और एक बेटे का पिता बन गया। ओके, इसके बाद 1813 में उनकी भेंट विलियम एडविन गॉडविन से हुई थी। किसकी? शैली की। 1813 में पीबी शैली की भेंट विलियम एडविन गॉडविन से हुई थी, जो कि सोशल और पॉलिटिकल रिफॉर्मर थे। सोशल और पॉलिटिकल के विशेषज्ञ या famous reformer William Edwin Godwin से शैली की भेंट हुई। और चूंकि शैली की विचारधारा थी सोशल और पॉलिटिकल बेस, क्योंकि उनके फादर पॉलिटिक्स में दिलचस्पी लिया करते थे, तो वो भी उनके अंदर कुछ असर था। तो इसलिए शैली विलियम एडविन गॉडविन से बहुत प्रभावित हुए और उनकी दो रचनाएं थी, क्या नाम था? The social justice and political justice by Godwin. Social justice और पॉलिटिकल जस्टिस नामक दो पुस्तकों का बारीकी से शैली ने अध्ययन किया। भाई जिसकी हम प्रेरणा लेना चाहते हैं, जो हमारे प्रेरणा स्रोत हैं, तो उनकी चीज़ों को पढ़ने में रुचि होती है। तो इसलिए पीबी शैली ने उनसे प्रेरित होकर के विलियम एडविन गॉडविन से उनकी दो रचनाओं का अध्ययन किया, जिसका नाम था the social justice and political justice by Godwin. Question बन सकता है, who wrote these two writings, the social justice and political justice, मतलब इन दो लेखों किसने लिखा है? तो विलियम एडविन गॉडविन। इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है, या कह सकते हैं which writings या what writings did Shelley study by Godwin या रिटन बाय गॉडविन। गॉडविन के द्वारा लिखी हुई किन दो लेखों को शैली ने स्टडी किया या पढ़ा, तो वो कौन सी चीज थी? सोशल जस्टिस और पॉलिटिकल जस्टिस। क्वेश्चन कैसे भी आ सकता है, आप इसको मन में रखेंगे। अगला पॉइंट है, इस तरह से Shelley the greatest admirer of Godwin, और शैली विलियम एडविन गॉडविन का बहुत बड़ा प्रशंसक बन गया। और शैली के लिए ही the greatest revolutionary and social reformer among the poets of romantic era भी कहा जाता है। शैली को क्वेश्चन बन सकता है, who is known the greatest revolutionary and social reformer among the poets of Romantic era. Romantic era के मध्य कवियों में सबसे महान रिवोल्यूशनरी और सोशल रिफॉर्मर कौन कहा जाता है? तो P.B.Shelly कहा जाता है। अब चूंकि एडविन गॉडविन से इनकी भेंट हो चुकी थी, एडविन गॉडविन भी इनके विचारों से सहमत हुए और उन्होंने देखा कि P.B.Shelly वाकई में टैलेंटेड व्यक्ति है। तो इनकी एक पुत्री थी एडविन गॉडविन की, मैरी गॉडविन। क्योंकि P.B.Shelly अच्छे विचारधारक थे, इसलिए उन्होंने सोचा कि इनसे बढ़िया शिक्षा में कोई नहीं मिल सकता। और क्योंकि P.B.Shelly कवित्व विचार के थे, कवि तो थे, तो उन्होंने जो विलियम एडविन थे उन्होंने P.B.Shelly से रिक्वेस्ट किया कि आप हमारी बेटी को पढ़ा दिया करें। और इस तरह से P.B.Shelly ने उनकी बेटी को पढ़ाना शुरू कर दिया, होम ट्यूशन देना शुरू कर दिया। अब इतना चलते चलते P.B.Shelly और उनकी बेटी मैरी गॉडविन में अफेयर शुरू हो गया, प्रेम हो गया, लव होना शुरू हो गया। और इस तरह से 1814 में P.B.Shelly Mary Godwin के साथ भाग गए। कहाँ भाग गए? स्विट्जरलैंड। और 1816 में उन्होंने उनसे शादी भी कर ली। तो इस तरह से P.B.Shelly ने मैरी गॉडविन से कब शादी की थी? 1816 में। और कब उनके साथ लेकर भागे थे उन्हें अपने साथ? 1814 में। तो क्वेश्चन कहीं से ही बन सकता है, क्वेश्चन को हम ध्यान में रखेंगे। आइए आगे कुछ और पॉइंट देखते हैं, इसे मिटा देते हैं। अब इसी केस को लेकर के, क्योंकि P.B.Shelly का जो नेचर देखा गया कि उनके जो गुरु के रूप में थे, गुरु मानते थे, प्रशंसक थे एडविन गॉडविन, उनकी पुत्री को लेकर वो भागे। तो इस पर मैथ्यू आर्नोल्ड ने कुछ कमेंट्स दिया है। क्या कमेंट कसा है? उन्होंने P.B.Shelly के लिए लिखा है ए पेशेंस स्लेव। क्या लिखा है? A patience by Arnold. तो क्वेश्चन बन सकता है कि दिया गया स्टेटमेंट ए पेशेंस स्लेव किसके द्वारा है और किसके लिए है? तो कह सकते हैं कि आर्नोल्ड ने दिया है और किसके लिए कहा है? P.B.Shelly के लिए। तो आसानी से इस चीज के लिए आप देख सकते हैं।
आसानी से समझ भी सकते हैं। चलिए, क्योंकि वीडियो बड़ा हो रहा है और अगले पॉइंट्स हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। अगला पार्ट छोटे छोटे वीडियो अच्छे रहेंगे, ये आपके समझ में आ रहे होंगे। अगर कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।